बिंडी एक ऐसे सब चीज़ों जादा करके सबी लोगों को पसंद होता है और बिंडी की अच्छी बात ये भी है कि इससे बहुत अलग अलग तरीके से बनाया जाता है को ओराल फ्रेश भिंडी का यूज करना है उसके बाद आको लेना है लस्दून मिर्ची ग्रैंडिंग जार में इसको पीस लेना है। इसके बाद आई-चमच से कम हल्दी पाउॉडर मैं जी। आपके जी ताउडर ये होता है जो आपको ग्लाइं कर लेना है सुखा नारियल तो यह देर से दो चमबच और यह लास में आप देखे जो अचार होता है उसका मैंने मसाला यूज की हूँ आप चार्ट मसाले का यूज कर सकते हो और आप यहाँ पर थोड़ सा आप ओईल का भी यूज कर सकते हो और आपको यहाँ पर मसाला फिल करना है मसाला अगर आपका बहुत जादा चटपटा बना तो आपको बहुत जादा फिल नहीं करना है मसाला small size में या फिर overall बहुत ज़ादा fill नहीं करना है medium size में इसको fill कीज़े बहुत ज़ादा बहुत कम भी नहीं कुछ इस तरीके से इस तरीके से मैं सारे बिंडी के अंदर मसाले को fill कर लूँगी अच्छी तरीके से जैसे ही ये अच्छी तरीके से fill हो जाएगा अभी आप देखे मैंने सारे मसाले को इसमें fill कर दिया है अभी अगर बिंडी के size आपको असे लग रही कि ये बड़ी है तो आप इसको छोटी कर सकते हो छोटी आपको कुछ नॉर्मल इस तरीके से कर लेना है अगर आपको और छोटी करनी है तो आप छोटी करिए बट मुझे ऐसा लगता है कि इतनी बड़ी size इनफ है और इतनी बड़ी size अच्छी लगती है आप देखे तेल जब गरम हो जाए आपको डालना है जीरा प्यास प्यास मैंने दो प्यास का और अच्छी तरीके से आप इसे बीच में चलाते रहे और बूनते रहे यहां पर आप कम जादे ओल का यूज कर सकते हो as per your preference अभी आप देखे इसको मैंने ढग दिया है बीच बीच में अभी आप देखे पास से 7 में अट हुआ है मैंने इसको बीच बीच में चलाते रही हूँ और आप देखे यह कूक हो गया है 80% तक बट मुझे ऐसा लग रही कि मसाला थोड़ा सा और बुनना चाहिए जिस वज़ए से मैं यहाँ पे थोड़ा थोड़ा पानी डालना है बहुत जादा पानी का दीखिया आपको यूज नहीं करना फीड़ों में भी देख सकते हूँ मैंने बहुत कम पानी का यूज की हूँ अगर आप जादे वाल का यूज करते हूँ तो आपको बिल्कुल पानी डालने के जर्वत नहीं पड़ती क्योंकि वो आइल से ही अच्छी तरीके से हो जाता है देखे अगर मैं चमच से बात करूँ ना तो ये मैंने पास से 6 चमच पानी का यूस किया है छोटे वाले चमच से जिससे हम नॉर्मली घर में कोई भी चीज़ों को कंजूम करती है ये हो गई है रेडी तो आप भी सिर्फ राय करना अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आकन को जरूर सरूर से प्रेस करना ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले अगर आपको वीडियो अच्छी लगी होगे तो वीडियो को एक लाइक कीजे कॉमेंट करके जरूर बताई कि आपको वीडियो कैसी लगी तब तक के लिए बाई बाई टेक केर अपना ध्यान रखना फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई वीडियो के साथ में बाई